फ्यूल इकोनॉमी बता देगा, क्लच आपने कितनी बार प्रेस करा है लास्ट ट्रिप पे ये बता देगा। तो ये पिछले पाँच ट्रिप के दिखाता है। तो 101 गई है इस पे, 64 13। क्लच प्रेस की आपने एक ट्रिप में कितनी बार क्लच प्रेस किया है, ये काफी अच्छी चीज है। ये पूरी की पूरी हिस्ट्री सेव कर रहा है। ये अभी जरा डिसेबल्ड है, ये देखो काम नहीं कर रहा है। हाँ, ये connect your Android phone with USB cable, क्योंकि यहाँ से अगर कनेक्ट करता हूँ ना तो मेरा डायल पैड खुल जाता है। एक स्टेप पे था, मैं इसको दूसरे स्टेप पे ऑन करता हूँ। Hello GK family, welcome back to the new vlog. और भाई मैं जीके भाई आ गया हूँ फिर से एक नई वीडियो लेके। अब बहुत लोगों के ना कमेंट्स आ रखे थी कि यार ECO SENSE क्या होता है और कौन-कौन से वेरिएंट में आपको ECO SENSE मिलता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आपको कौन-कौन से वेरिएंट में ECO SENSE मिलता है, प्लस इसके साथ-साथ INFOTAINMENT system में आपको क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं, इसमें क्या-क्या ऑप्शंस मिल जाते हैं, जो आप किस-किस चीज़ों को देख सकते हो। तो सब कुछ दिखाते हैं इस वीडियो में। तो फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई अगर अभी सबसे पहले दिखाया जाए ना तो गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले देखो ऐसा कुछ आता है, ये ECO SENSE आ जाता है और इधर ये दिखाता है। इसको पहले ये टूटू बोला है क्योंकि मेरा डोर एक ओपन है तो इसलिए टूटू बोल रहा है। और यहाँ पे आपको ये ECO SENSE कुछ इस तरीके से दिख जाता है। अभी ये ब्लर दिख रहा होगा, अभी ये अच्छा दिख रहा होगा। मैं ज़रा बल्कि लाइट भी ऑफ कर देता हूँ। हाँ, अभी ये और अच्छे से दिख रहा होगा। तो कुछ इस तरीके से दिखता है। अभी मैंने सिर्फ इसका इग्निशन एक ऑन करा है, जैसे दो स्टेप होते हैं, फर्स्ट ऑन है। बाय डिफॉल्ट ना इसमें एफएम ओपन होता है, यहाँ पे आपको ECO SENSE मिलता है। और ये इसका रेडियो अगर मैं जाऊंगा तो बाय डिफॉल्ट ना कभी-कभी ये भी ऑन होता है। तो आपको ये जो होम बटन है ना, एक सेकंड में इसकी लाइट चलाता हूँ। हाँ, तो बाय डिफॉल्ट ना ये जो होम बटन है आप इसको दबाएं तो आप यहाँ होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो भाई यहाँ होम स्क्रीन पे आने के बाद ना आपको यहाँ पे ECO SENSE मिल जाएगा, रेडियो मिल जाएगा, मेन्यू और सेटिंग्स मिल जाएंगी। ये सारे सिस्टम की सेटिंग्स हो जाएंगी। और ECO SENSE के लिए आपको सब कुछ यहीं जाना पड़ेगा अलग से। इसमें आपको एवरेज स्कोर 100 मिल रहा है और यहाँ पे लिखा है इंस्ट्रूमेंट स्कोर, तो ये भी 100 मिल रहा है। अब इसके अंदर मिलता क्या है, और सबसे मेन बात कि आपको ECO SENSE मिलता किसमें। देखो ये ECO SENSE ना Z4 में आता है। जिस किसी के अंदर यहाँ मेन्यू में जाके ऐसे वाला सिस्टम मिलेगा ना, उसके अंदर आपको ECO SENSE मिल जाएगा। यानी कि जिसमें एड्रीनो एक शुरू हो जाता है ना, उसके अंदर आपको ECO SENSE नहीं मिलेगा। हो सकता है उसमें कुछ और फीचर या कुछ ऐसा मिल रहा हो, मिलेगी ये फैसिलिटी जरूर, बस कुछ अलग तरीके से मिल रही होंगी। ECO SENSE वाला जो मेन फीचर है वो आपको Z4 तक मिलेगा, जिसमें एड्रीनो एक्स आ जाएगा और Amazon Apple CarPlay auto Amazon आ जाएगा बेसिकली, और थ्री वर्ड्स, यानी कि Z6 से Z6 से एड्रीनो एक्स आ जाता है। तो उसके अंदर आपको शायद ये फीचर नहीं मिलेगा। आप ECO SENSE में यहाँ से जा सकते हैं। अब ये बताता क्या क्या है ये देखो, हाँ अब दिख रहा होगा क्लियर भाई। एक तो फेसबुक व्हाट्सएप, अभी मैं बेसमेंट में हूँ, नेटवर्क नहीं है तो मैं आपको खोल के दिखाता। यहाँ से 10 ये आपको फ्यूल इकोनॉमी बता देगा, क्लच आपने कितनी बार प्रेस करा है लास्ट ट्रिप पे ये बता देगा, ब्रेक बता देगा, टॉप स्पीड, एवरेज स्पीड। अब ये तो हुआ एक ट्रिप का। अगर आपको यहाँ से सेटिंग्स में देखो तो रीसेट ट्रिप और ये सारे फीचर्स देता है ये। उसके अलावा अगर आप बैक जाओ और यहाँ से एनालिटिक्स में जाओ ना इसकी। अब देखो यहाँ पे ना सारे के सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। फ्यूल इकोनॉमी में अगर मैं जाऊँ तो ये पिछले पाँच ट्रिप के दिखाता है। अब इसमें शायद रीसेट करना पड़ता है तब तब दिखाता है, ये मैं एग्जैक्ट श्योर नहीं हूँ। मैंने किसी किसी ट्रिप में ट्रिप ए बी रीसेट करा था तो उसमें दिखा रहा है, किसी किसी में नहीं करा था तो वो उसका नहीं दिखा रहा है। जैसे कि फ्यूल इकोनॉमी मेरे को किसी में नौ पॉइंट छः मिला, किसी में दस पॉइंट दो, दस पॉइंट दो इस तरीके से मिला है। यहाँ से बैक जाऊँ, उसके बाद मैं टॉप स्पीड दिखाऊँ तो एक सौ एक गई है इस पर, सिक्सटी फोर, थर्टीन, तेरह वाली का तो मुझे पता नहीं है, शायद से मैंने बेसमेंट से ऊपर ही निकाली होगी तो इसीलिए वहीं की स्पीड दिखा रहा है ये। आ, इस तरीके से टॉप स्पीड दिखा देगा आपको पर ट्रिप। अब ये ऑटोमेटिक में आपको फीचर नहीं मिलेगा, आ, डीजल ऑटोमेटिक में आपको ये फीचर नहीं मिलता है बिकॉज ये क्लच और इन सब चीज़ों के बेसिस पे चलता है, तो उसमें क्लच तो ऑटो सब ये सब चीज़ें होती हैं, तो इसलिए उसमें नहीं मिलता है ये सब कुछ आपको। एवरेज स्पीड देखो, यहाँ पे आपको ट्रिप्स का एवरेज स्पीड मिल जाएगा। एवरेज स्पीड मेरी समझ से बाहर है, ये कम ही दिखाता है, लॉन्ग ट्रिप पे आपको शायद अच्छा दिखाएगा। आइडल टाइम यानी कि आपकी गाड़ी कितनी देर तक आइडल रही है, छः मिनट, सात मिनट, दो मिनट पर ट्रिप आपको ये भी दिखा देगा ये। उसके बाद ये मेन फीचर है इसका क्लच प्रेस की आपने एक ट्रिप में कितनी बार क्लच प्रेस किया है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप इससे अपना ड्राइविंग स्टाइल या जिसको आपने गाड़ी दी है उसका ड्राइविंग स्टाइल पता लगा सकते हो कि भाई उसने गाड़ी पेली कितनी है, इससे ये बहुत आसानी से पता लग सकता है। भाई वो कहे कि नहीं जी मैं तो आराम से चला रहा था, तो यार उसकी ना आप टॉप स्पीड देख सकते हो, सब कुछ देख सकते हो। इसका ये बहुत अच्छा बेनिफिट है क्लच प्रेस से कि भाई देख तू इतनी रैश कर रहा था, उसने ब्रेक कितनी बार प्रेस करी है ये भी पता लग जाएगा। और ये पर किलोमीटर बताता है, काउंट पर किलोमीटर। क्लच का भी ऐसे ही था, काउंट पर किलोमीटर बताएगा। उसके बाद ये सारे जो फीचर्स है ना, ये कुछ आपको लगेगा इतना यूजफुल नहीं है, लेकिन ना आप अगर देखो तो आपकी ये पूरी की पूरी हिस्ट्री सेव कर रहा है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। आप किसी और बंदे को गाड़ी देते हो तो आप उसका एवरेज स्कोर देख सकते हो, आपने उसने किस तरीके से गाड़ी लगाई है, आप इस चीज़ गाड़ी चलाई है इस चीज़ से कैलकुलेट कर सकते हो। भगवान ना करे अगर कभी किसी की गाड़ी ठुक जाए तो आप इसके थ्रू प्रूफ दे सकते हो कि भाई देख तेरा ना टॉप स्पीड ये थी, तूने इस तरफ से रैश किया, क्लच तूने इतनी बार दबाया, तो इस हिसाब से थोड़ा कैलकुलेट हो सकता है कि नहीं यार ये कुछ ऐसा है। अब इसके व्हाट्सअप कनेक्टिविटी जो दिखा रहा है ना भाई, टू बी वेरी ट्रू, मैंने भी अभी तक ये नहीं करी है, किस हिसाब से चलता है, तो मैं इसे करके फिर से बताऊंगा कि ये किस हिसाब से चलता है, बिकॉज अभी ये बेसमेंट में नेटवर्क नहीं है तो कनेक्ट करके कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, पर मैं इसकी अगला वीडियो लाऊंगा। अभी इसके इंफोटेनमेंट में और क्या क्या फीचर्स मिलते हैं उसके बारे में फटाफट से बात करते हैं। हाँ जी, उसके बाद अब अगर मैं वापस यहाँ से होम पे जाऊँ और अपन चलते हैं ज़रा मेन्यू में, तो मेन्यू में जाने के बाद ये जो मीडिया वाला ऑप्शन है ना, ये अभी ज़रा डिसेबल्ड है, ये देखो काम नहीं कर रहा है, क्योंकि जब आप ब्लूटूथ कनेक्ट करते हो और अपने फ़ोन में कोई भी म्यूज़िक चलाने वाली ऐप खोलते हो, एम एक्स प्लेयर, स्पॉटिफाई या कोई भी जियो वाली ऐप, तो ब्लूटूथ कनेक्ट होने के बाद ये मीडिया ऑप्शन अपने आप चल जाता है और इसमें आप क्लिक करोगे तो फिर वो आपकी ऐप ओपन हो जाती है और आप इसमें सारी सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये अगला ऑप्शन तो रेडियो का आ ही जाता है, जिसका कोई बेनिफिट है नहीं है। ऐसी गाड़ियों में रेडियो कौन चलाता है, लोग चलाते हैं, जैसे मेरे पापा ही कभी कभी चलाते हैं। ये इको सेंस हो गया।
एंड्रॉयड ऑटो, हाँ ये कनेक्ट और Android phone with USB cable, क्योंकि इसमें वायरलेस नहीं मिलता है तो आपको इसके अंदर एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के लिए पहले अपना फ़ोन वायर के थ्रू कनेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ये चलेगा। अब यहाँ से अगर मैं इसको भी खोलूँ ना तो भी ये सेम चीज़ ही कहेगा, इसमें बोल रहा है, इस वाले में नहीं बोल रहा है, पर दोनों के लिए सेम चीज़ है आपको। ये शायद इसे बोल रहा है because मैंने एंड्रॉइड कनेक्ट करा है अभी तक ना, मैंने एप्पल कारप्ले कनेक्ट करा नहीं है, तो इसीलिए शायद बोल रहा है। उसके बाद ये जो फ़ोन वाला फीचर है, no Bluetooth device connected, do you want to connect a Bluetooth device, no. मैं यहाँ से अगर कनेक्ट करता हूँ ना तो मेरा डायल पैड खुल जाता है, मैं गाड़ी चलाते चलाते यहीं से ही नंबर डायल कर सकता हूँ और किसी को भी कॉल कर सकता हूँ, ब्लूटूथ सेटअप, अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट खोल सकता हूँ, ऐड कॉल, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ से ऑप्शन है जो अच्छे अच्छे कर सकता हूँ मैं। और इस चीज़ के लिए आपको वायर कनेक्टिविटी की ज़रूरत नहीं है, आपको बस अपना फ़ोन ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट करना है एंड that's it, आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा अब ज़रा बैक जाते हैं, ये जो कार इन्फो है अब देखो ये नहीं खुल रहा, मैं क्योंकि अभी ना मैं गाड़ी एक स्टेप पे था, मैं इसको दूसरे स्टेप पे ऑन करता हूँ तो देखो ये वाला फीचर खुल जाता है। अभी मेरे साथ में क्या हुआ है, मेरा मीटर भी ऑन हो गया और यहाँ पे मेरा कार इन्फो ओपन हो गया। अरे सॉरी, अब चलते हैं ज़रा कार इन्फो में। ये टू जो है ना भाई, ये स्केड्यूल सर्विस ड्यू का आ रहा है क्योंकि 800 किलोमीटर क्रॉस हो गए हैं, तो अब इसको सर्विस पे अभी नहीं लेके जा रहे, हज़ार जब 1100 1200 हो जाएंगे तभी लेके जाएंगे हम। तो ये सबसे पहले कार इन्फो खोलने पे आपको एवरेज फ्यूल इकोनॉमी दिखा देता है ये गाड़ी की, कि आपकी गाड़ी क्या एवरेज दे रही है, प्लस जितना पेट्रोल बचा हुआ है गाड़ी में उसके हिसाब से और करंट फ्यूल इकोनॉमी के हिसाब से कितने किलोमीटर बची हुई है। ठीक है, 131 किलोमीटर की रेंज है और लास्ट ट्रिप पे मुझे 10.2 किलोमीटर की एवरेज मिली है। लेकिन ना ये एवरेज एग्जैक्ट नहीं होती है आ, क्योंकि ये पूरा पेट्रोल टैंक आप जब भी रीसेट करो उसके हिसाब से कैलकुलेट करता है टोटल पेट्रोल पे। तो आपको बेनिफिट रहेगा कि आप टैंक टू टैंक भी कर रहे हो, जो कि मैं करने वाला हूँ जल्दी। अब यहाँ पे अगर मैं सर्विस इन्फो में दिखाऊँ तो सर्विस ड्यू दिखा रहा है क्योंकि मेरी एक सर्विस ड्यू हो गई है, पहले यहाँ पे आ रहा था नो सर्विस ड्यू। तो हम यहाँ से भी बैक चलते हैं। इधर जाने के बाद भाई ये कार इन्फो हो गया और ये आ गई जी अब आपकी सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर आपको ये एक तो साउंड का ऑप्शन मिल जाता है। इस साउंड के ऑप्शन में आप बैलेंस कर सकते हो कि आपको गाड़ी के कौन से पोजीशन में साउंड चाहिए। ये देखो इतना प्यारा फीचर है, ये देख रहे हो, ये जो है ना मेरे को यहाँ साउंड चाहिए या फिर मैं इसको इस अगली वाली अपनी लेफ्ट सीट पे करता हूँ या फिर मैं ड्राइवर सीट वाले पे ज़्यादा करता हूँ, तो इसके स्पीकर इसके हिसाब से मेंटेन होते हैं। मैं इसको सेंटर में रखता हूँ सो that ये सही रहता है। ये टोन जो है आप इसको अप-, अपने हिसाब से कर सकते हो। मैंने बेस वगैरह थोड़ा कम कर रखा है because base ना कभी कभी बैठो तो, तो अच्छा लगता है, लेकिन जब आप कहीं रेगुलर लंबे ट्रिप पे चल रहे हो ना, ज़्यादा बेस से फिर सर दर्द होने लग जाता है या फिर मूड पे भी डिपेंड करती हैं ये बातें। ठीक है, तो ये आप अपने हिसाब से कर सकते हो। इक्वलाइजर जो है आप इसको अपने हिसाब से क्लासिक, रॉक, और मैं बेसिकली इसको रॉक पे रखना ज़्यादा पसंद करता हूँ। ठीक है, तो रॉक वाला जो है ज़्यादा अच्छा, मुझे नहीं पता है क्लासिक किसने कर दिया है, मुझे रॉक पसंद है। मेरे को अब समझ आया कुछ टाइम से मेरा म्यूजिक डाउन क्यों चल रहा था, रॉक क्लासिक पे कर दिया किसी ने, तो मैं इसको रॉक पे रखूंगा, मेरे भाई ने ही किया होगा और कौन करेगा। ठीक है, उसके बाद ये वॉल्यूम कंट्रोल है, ये तो आपको नॉर्मल मिल ही जाता है। ऑडियो वॉल्यूम अभी मैंने ज़ीरो कर रखी है, ये, ये देख रहे हो, ये वो चलना शुरू हो गया, तो मैं इसे बंद ही करूँगा। उसके बाद ये यहाँ से आप टच का साउंड कर सकते हो, जो टू टू की, ये देखो तेज हो गया।
ये कितने पे रखना है, तो ये दो पे, ठीक है। ऑडियो साउंड ये नॉर्मल उसका हो गया। ये फ़ोन का साउंड मैं पंद्रह फुल रखा हुआ है ताकि कोई फ़ोन आए आपको उस पर बात करनी है, उसका साउंड कितना रहे, प्लस जो फ़ोन बजेगा उसका रिंगटोन क्या रखना है, ठीक है। तो ये ठीक है, पाँच पे अच्छा है, पता लग जाता है, नो इश्यूज, कोई ज़्यादा तेज़ नहीं होता, ज़्यादा हल्का नहीं होता। एस वी डी सी, यार ये तो मेरे फीचर ना मुझे भी नहीं पता क्या है एस डी वी सी, मैंने भी अभी देखा है फीचर, क्योंकि मैंने भी ना सारे फीचर्स अभी इतने इसके एक्सप्लोर करे नहीं है, आ, आप लोगों के साथ साथ ही कर रहा हूँ। पर ये हाई पे है, मैं इसका बता दूंगा एस डी वी सी होता क्या है, आ, लेकिन कोई हाई पे है तो चलो इसे हाई पे ही रहने देते हैं। उसके बाद साउंड के बाद आपको यहाँ मिल जाते हैं डिस्प्ले के ऑप्शंस। ये चीज़ ना ब्राइटनेस है कि इसकी ब्राइटनेस आपको किसी रखनी है, तो भाई ये ज़्यादा तेज़ सही नहीं रहता, छः पे थी, मैं इसको और पाँच पे कर देता हूँ क्योंकि अभी तो सही लग रहा है, लेकिन जब बाहर धूप में जाते हैं तो ठीक है, चलो पाँच है, पाँच ठीक है। डिस्प्ले ऑफ, जब डिस्प्ले ऑफ होता है तो आपको यहाँ पे क्लॉक चाहिए या फिर ये चाहिए। अब जैसे कि सपोज मैं इसको पावर ऑफ कर देता हूँ, गुड बाय कपूर्स, ये कपूर्स मैंने सेटअप कर रखा है, मैं बता दूंगा कैसे है। तो अब मैंने इसको डिस्प्ले ऑफ कर दिया, तो अब यहाँ पे टाइम और डेट आता रहेगा, विच इज़ गुड फीचर. अब मैं इसे वापस ऑन करता हूँ, तो यहाँ पे आप ये नो इमेज कर दोगे तो कुछ भी नहीं आएगा, और इसमें इमेज आप अपनी कस्टम ऐड नहीं कर सकते, कर सकते तो मैं अपनी फ़ोटो लगा देता ना यहाँ पे। यूनिट्स, आपको डिस्टेंस किस में चाहिए आप ये सेटअप कर सकते हो, यार ये बहुत अच्छा फीचर लगता है। Kilometre per litre, fuel economy और डिस्टेंस किलोमीटर में रखा हुआ है, माइल्स और ये सब, ये काफ़ी सही चीज़ें। यूज़र नेम, यहाँ पे मैंने कपूर्स डाला हुआ है, इसको जो मैं जो भी अपडेट करूँगा, अरे खुल जा, यहाँ पे आप कपूर्स की जगह कुछ भी डालेंगे तो आप डाल सकते हैं, जैसे कि अब हम इसको चेंज करके डाल देते हैं जी के सेव, और अगर मैं अब इसको बंद करूँगा, गुड बाय जी के, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं। जी के मतलब जनरल नॉलेज नहीं है, मेरा नेम है गौरव कपूर, तो जैसे सबको पता ही है। उसके अलावा यहाँ पे आपको split screen, EcoSense plus media radio, जो इसका बेसिक स्क्रीन है आपको वो किस में करना है, मैं इसे करता हूँ, चलो फ़ोन प्लस मीडिया रेडियो, तो देखते हैं क्या जाके होता है। ओके, आपका यहाँ जो फ़ोन होगा आपको यहाँ से आप स्क्रीन डायल कर सकते हो, which is good feature. Okay, अभी मैं यहाँ से वापस सेटिंग्स में जाऊँगा, हम थे डिस्प्ले में, इको सेंस प्लस फ़ोन करते हैं तो इधर इको सेंस आ गया, इधर फ़ोन आ गया, ये भी अच्छी चीज़ है। हम यहाँ से वापस डायरेक्ट सेटिंग्स में भी जा सकते हैं। उसके बाद ये ऑफ कर देंगे तो हम इसको इसी पर रखते हैं, EcoSense plus media plus radio, ठीक है ना। तो ये फीचर अच्छा लगा मुझे। उसके बाद अब चलते हैं ज़रा बैक। अगली आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, यहाँ से आप अपने अलग-अलग फ़ोन कर सकते हैं। आ, कुछ हो रखे हैं तो इन्हें यहाँ से डिलीट कर देते हैं। आपको एक बार करना पड़ेगा। आपको इसका बेस्ट फीचर ये है कि कोई भी जब नया डिवाइस है ना, आपको पहले यहाँ से ऐड डिवाइस करना है, वो डायरेक्ट आपके इसके साथ प्ले नहीं कर सकता है। तो यहाँ से आप कभी भी डिवाइस डिलीट भी कर सकते हैं। ब्लूटूथ सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको ब्लूटूथ कनेक्शन, फ़ोन बुक, ये सब जो चीज़ें हैं, डिलीट कॉल हिस्ट्री, ये सब तब ओपन होगा जब आप कनेक्ट कर देंगे। फ़ोन रिंगटोन्स वगैरह, अच्छा ये रिंगटोन, आप यहाँ से ये भी सेट कर सकते हैं, अलग अलग ट्यून्स हैं। एंड्रॉयड ऑटो ये जब पेड होगा तब चलेगा, इनेबल कर रखा है हमने, इसको भी इनेबल कर रखा है और इसमें कोई सेटिंग है नहीं। सिस्टम में अंदर जाएं तो ये टाइम फॉर्मेट है, आपको क्या लगाना है, तो टाइम मेरा सही है। यहाँ से आप टाइम डेट सब कुछ सेट कर सकते हैं। लैंग्वेज हमने इंग्लिश रखी हुई है। प्रोग्राम स्विच देखें, you can change function to program की सेटिंग्स, कार इन्फो, इको। जो प्रोग्राम स्विच है आप उससे क्या खोलना चाहेंगे, तो ठीक है, ये सब ऐसे ही ठीक है। ये रीसेट का बटन है तो हमारे हमने कुछ चेंज ही नहीं करा है। प्लस यहाँ पे अगेन इको सेंस मिल जाता है, जिससे आपको reset trip, reset EcoSense trip meter, EcoSense का ट्रिप मीटर जो है आप रीसेट कब करना चाहते हैं आप यहाँ से कर सकते हैं। सिंक सेटिंग्स मेरी ऑन है। इको सेंस टू मोबाइल ऐप, अब मोबाइल ऐप मैंने अभी तक इसका चलाया नहीं है, वो किस हिसाब से है, तो मैं जब ये चलाऊंगा आपको ज़रूर दिखाऊंगा, उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स आएंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है ऑलरेडी। तो ये सारे इसके फीचर्स थे जो मिल रहे हैं। तो अभी भाई इसी के अंदर ही ना कम से कम 10 से 12 मिनट का कंटेंट हो चुका होगा। ये वीडियो मैं नहीं चाहता ज़्यादा लंबी हो, फिर लोग ना बोर से हो जाते हैं। तो हम इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। इसके अंदर मैंने पूरा का पूरा इंफोटेनमेंट सिस्टम, इस म्यूजिक सिस्टम कह लो कुछ भी कह लो, इसमें जितने ही फीचर्स थे मैंने सारे दिखा। एक एस जी वी सी रह गया है और इसकी इको सेंस का फ़ोन ऐप, वो मैं ढूंढता हूँ और डाउनलोड करता हूँ और कैसे कनेक्टिविटी होती है वो भी करता हूँ और उसके बारे में भी बताऊँगा। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप सो आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो। पर इको सेंस वाला फीचर अच्छा है, आपको Z6 से शायद नहीं मिलेगा, Z4 तक मिलेगा और ऑटोमेटिक में नहीं मिलेगा, मैनुअल में मिलेगा। पेट्रोल मैनुअल में है, डीजल मैनुअल में ना मैं श्योर नहीं हूँ। तो अगर आपके पास डीजल मैनुअल है तो कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या आपके पास इको सेंस है। ऑटोमेटिक में नहीं है, डीजल वाले में I am sure hundred percent. Diesel manual का मैं इतना श्योर नहीं हूँ। तो do let us know in comment section. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो भाई do like share and comment and channel को सब्सक्राइब करना। और अब आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई be with your family, love your family and peace.